आज हम जानने वाले हैं कि कैसे हम किसी भी photo se text copy कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, अगर आपके पास कोई ऐसा photo है जिसमें कोई मैटर लिखा हुआ है और आप उसको टाइप करना चाहते हो, अगर आप उसे टाइप करोगे तो उसमें टाइम भी चला जाएगा और आपको उसमें मेहनत भी करना पड़ेगा। गाइस, आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप किसी भी photo से, अगर आपके पास कोई ऐसा photo है जिसको आपने अपने हाथ से लिखा हुआ है और राइटिंग आपको समझ में नहीं आ रहा है, बहुत कम ही समझ में आ रहा है, आप उसके टेक्स्ट को भी कॉपी कर सकते हो। जी गाइस, आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही कमाल का चीज है, आप इससे किसी भी photo से अपने टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हो। कैसे होगा आइए हम जान लेते हैं, लेकिन इससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो गाइस, किसी भी photo के टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में गूगल या क्रोम को ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पे गाइस जहाँ पे सर्च लिखा होगा इसके बगल में एक आइकन बना होगा कैमरा का, तो गाइस आपको इस कैमरे के आइकन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे आपका जो गैलरी होगा ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको अपने उस photo को सिलेक्ट कर लेना है जिसके टेक्स्ट को आप कॉपी करना चाहते हो। तो गाइस यहाँ पे मैं एक photo सिलेक्ट कर लेता हूँ। Photo सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे थोड़ा सा स्कैन होगा और आपका photo यहाँ पे आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे गाइस क्या होगा कि यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिलेक्ट टेक्स्ट। अगर आपको ये ऑप्शन ना दिखाई दे तो गाइस आपको करना क्या होता है, आपको अपने photo में से टेक्स्ट कॉपी करना है। तो गाइस आपको यहाँ पे ऊपर वैसे दिखाई देगा सिलेक्ट टेक्स्ट का, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो गाइस आपको यहाँ पे ट्रांसलेट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे ट्रांसलेट पे क्लिक कर देना है। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे गाइस करना क्या होगा, आप जहां से इसे कॉपी करना चाहते हो बस आपको वहां पे टच करना है, जहां से भी करना चाहते हो आपको उसको टच, टच करना है। टच करने के बाद गाइस आप कितना करना चाहते हो आपको उसको यहाँ पे उतना मतलब यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है, जितना आप चाहते हो आपको उतना यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। गाइज इसके बाद आपको यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसे कॉपी कर सकते हो। अब यही नहीं गाइज, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने एक हाथ से लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पे हैंड राइटिंग है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं इसे अभी कॉपी करना चाहता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप जहाँ पे चाहते हो, मतलब जितना चाहते हो कॉपी करना, आपको उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। इस तरह से आप इसे कॉपी कर सकते हो। देखिए गाइज मैंने इतना किया है तो इतना आ गया, मैं यहाँ पे इसे कॉपी कर सकता हूँ। यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे इसे कर सकते हो। आप जितना चाहते हो गाइज उतना आप सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद गाइज आपका जो टेक्स्ट है यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप किसी photo के टेक्स्ट को निकाल सकते हो। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को जरूर शेयर कर देना उनके पास जिनको इसकी जरूरत है।